असलाम नेकम जी कैसे हैं सब आर शाम बनाने जा रहे हैं चिकन पिलाओ और साथ में चर्सी कड़ाई उसके लिए हमने चिकन को करना थोड़ा सा डीप फ्राई तो आयल हम ज्यादा डालेंगे उसमें अपनी चिकन को करेंगे डीप प्राई और इदर हम मैंने आयल डाल लिया इड्यवार बीतर है कि के और बनाएंगे हम फिकन पिलाओ अब इसमें डालेंगे थोड़ा सजीवरा लिए रखते चख रहतों हम साथ ही एक प्याशा ड़िए होरा प्यास करना हमने डाटा सब्रांट पिर इसमें डालेंगे मज़ मज़े की चीजि हैं Two backSS 8जनों के Auss्टरा जाज हमारे हो रहे हो थोड़ी गोल्डन होए है थोड़े सा ओर डास ब्राउन करेंगे इनको साफ में ले लिए टमाट और फरेमिच लीया सामगत ग्रमसाला लिया है दो से तीन लोंग है, काली मेंच है, डार्चिनियन की दो स्टिक्स है, दो बड़ी लाची है, एक छोड़ी लाची है, और जीरा, और इदर मैंने ले लिए नमक, जीरा पाउडर, फोर इसी सुरुख मेंच है, और यह हमारा चिकाना, और यह हो रहा है, ठोड़ा सारा, प्याज भो, पेंचे भी भाइट नजर ना आए, तारे ब्लैक हो, ब्राउन हो, डाक ब्राउन हो, साहत में आपने पानी भी ट्याद अखना थोड़ा सा, यह रेखें जी अब डाख हो गया है, सारी तरफ से थोड़ा सा हमने इसमे पाले गाले, पाले नाई तिकान, कितल को मैंने पहले से रोस्ट किया हुआ है इसलिए इसको ज्यादा मिस्काएंगे बस इतना थोड़ी देर गुमाएंगे और दा मिनित के लिए क्यूंकि यह पहले से रोस्ट है फिर इसमें डाल देंगे टमातर और हरीमेच और साथ ही आप गरम सादा अब इसमें चिकल को अच्छे पकाये लिए पिकन हमारा बहुत अच्छे से ओंगया रोस्ट यह जो चड़सी कड़ाई की अभी हमने इसका निकालना आइल जो आइल हो हम निकाल देंगे बस थोड़ा साइल इसमें रखेंगे इसमें हम दाल देंगे तीन से चार टमाटर और बस इसको कुछ नहीं करना अभी इसमें कोई मसाला नहीं जाएगा सिरफ एक चमस में मख हम डालेंगे लिए टमाटरों के लिए ताकर टमाटर जो है वो अच्छे से गाल देंगे इसके उपर जाएगा घटना यह देखेंगे अब इसके उपर जाएगा घटन दो मिनट के बाद हमने घटन टाड़ के चेक करना है अब इसमें जाएगा जीरा पाउडर नमाट और थोड़ी सी सुरफ में अब इसके साथ टिकन को भूमेंगे अब यह रहते हैं जी टिकन हमारा बड़ा फुब्सूरफ कलर रहा हो गया अब इसमें पानी डालेंगे अगर जितने आपने प्याले डालें इससे एक निकाला पानी जागल का तो आपने दो प्यालें जाएगा पानी मेरे टूंड हाफ है तो इसलिए मैं 5 प्याले पानी डालेंगे अब धकन डाक देंगे पानी के बॉइलों नेका वेट करेंगे जब पानी बॉइल होगा तब इसमें चावल जाएंगे यह हमने रख लिए धकन अब उदर हमारी जो चर्शी कडाई त्यार हो रही थी उसको भी देख लेते हैं दो मिनिट हो गए हैं अब ही तमाटर जो हैं वो नहीं से इसे हुए अब इनको जो बारा दो मिनट के लिए रखेंगे ताके तमाटर जो हैं उच्छे से बन जाएं अब यह चर्शी कराई में जाएगा यह अदर प्लेशन का पेस्ट दो हरी मिर्च है है पुती वी लाल में चैने हैं अब देखती हैं जी पुड़ाई को जबादर जाओ रही है जी पुड़ाई मरी तमाटर भी तक्रीबन गल गए हैं हम ने पहले टाव नहीं रशान दरत का फेस्ट तो दोड़ा साइं को खमाएं गए तमाटर के साथ और चिकन के साथ ज्यादा में नहीं करने पाकि इस में बड़ी जल्दी बन जाता है बाकी जो चिकन कडाई एंचिकन चारी उसमें तो फीर टाइम लगता है ना बभी नहीं लगता हैं अब आई आपका अच्छे से दूला हो जो बड़ी इजी बन जो दूले नमक लगा के फूच बोस्तों है पानी जल्दी इसका फिशक हो जाता है आप बाकी चीज़ें इसमें डाल देंगे और इनको भी घुमाएंगे दो मिनट के लिए हम रेंटा कर लगा देना है दो मिनट के बाद देखेंगे इधर हम आजाते हैं जी पानी जो है वह हमारा वाई लोना शुरू हो गया है तो अब हम इसमें चावल डाल देंगे यह चावल जो है अब इसमें चले जाएंगे बसंद के हाथ से हमने चावल को मिक्स करना है पानी में और उपर लेना धकन दुबारा देखेंगे अब इसको दो मिनट के बाद आके दुबारा चेकरेंगे इधर हम अपनी कड़ाई को भी देख लेते हैं एक नजर वाव त्यार हो रही है ठीक है जी दो मिनट के बाद दुबारा दोनों को देखेंगे कि दो मिनट के बाद आवराम देखेंगे वाव जिचा मज़े की खुश्बू आ रही है लाजवाब हमारा चिकर चर्सी चिकर तैयार मज़े से खाईएगा महमानों को खलाईएगा चपाती के साफ चावल के साफ यां नाम के साफ बहुत मैंदेगा अब इसका कर देंगे क् चावल प्लाव के तरफ यह देखेंगे चावल हमारे तकरीब दन रड़ी है पानी फुश्बू हो रहा है और देखें कितने मज़े के लंबे-लंबे चावल आपको मज़र आ रहे होंगे अभी हम इसका टकन उपर ही रखेंगे पानी के खुश्बू होने का वेट करेंगे तकरीबन एक मिनट हमें और लग जाएगा फ्लेम आपने तेजी रखनी है एक मिनट के बाद दुबारा जब देखेंगे तो फिर हमने इनको पानी जब खुश्बू हो जाएगा तो हमने इसको दाम के राख देना है ठीक है जी एक मिनट हो गया अब हम टकन उठाक देखें क्या जबर्दस खुश्बू आ रही है कालो कुल हमारा प्लाव तेयार है पानी पिशक हो गया है खुरा सचमर चला के देखेंगे हलका साथ में कुमाना है ज्यादा नहीं चावल तूट जाएंगे अब हम इसको करेंगे फ्लेम को बिल्कुल स्लो और एक मिनट के लिए रख खत्म हो गया है और ठीक है जी द्वाओं में याद रखियेंगा अला हाफिज